हमेशा बीजेपी सरकार, हमेशा बीजेपी सरकार कहती है मैं किसानों के लिए काम करता हूं, लेकिन ये बताइए अगर आप किसानों के लिए काम करते हैं तो ये प्याज खून के आंसू क्यों रो रहा है? ये आपसे सवाल है। देखिए, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, छह नहीं, जहां चले जाइए प्याज ही प्याज है। आखिर कोई किसान कहां जाए, किस मार्केट में जाए, एक बड़ा और अहम सवाल है दोस्तों। फिर आप लोग की जिंदगी कैसे चलती है?
ऐसा भी चलता है, सब भी लोन में है ना, बैंक में लोन में है, बैंक में है ना, वो जमीन है ना, जमीन को उसको पकड़ने के लिए ऐसा लेकर आना के लिए पैसा ऐसा चलता है ऐसा।
अच्छा, गिरवी रखते हैं जमीन को।
हाँ, ऐसा बोलता है भाई, ऐसा होता है भाई।
हाँ।
हाँ।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं j bharat news. इस वक्त मेरी मौजूदगी कर्नाटक में है और कर्नाटक, आपने उत्तर प्रदेश में किसानों की जो दुर्दशा है वो तो खूब देखी होगी, बिहार में भी देखी होगी, झारखंड में भी देखी होगी, लेकिन आप देख सकते हैं हम आपको जो हालात आज दिखाने वाले हैं उस हालात को देख करके आप रो देंगे, क्योंकि ये देखिए किसानों की खून कमाई का पैसे का आप देख सकते हैं, किसानों ने इसको कितने खून और पसीने से सींचा होगा, इस पर प्याज को पैदा किया होगा, इसमें खाद डाला होगा, पानी डाला होगा, बीज लाया होगा, इसको पकाया होगा, लेकिन किसानों को मार्केट नहीं मिल पाया। जब इसे बेचने की बारी आई तो इसके जो दाम रखे गए उसके ले आने ले जाने के पेट्रोल भर का भी पैसा नहीं था। आप देख सकते हैं आज ये एक खेत का हाल नहीं है दोस्तों कि ये कर्नाटक के किसी एक खेत का हाल हो, ऐसे दर्जनों खेत आपको मिल जाएंगे जहां प्याज तो पैदा हुए लेकिन वो बिके नहीं। मतलब किसानों की मतलब खून कमाई का जो ये प्याज पैदा किया गया था ना दोस्तों, खून के आंसू रुला गया, मतलब एक रुपए में भी इसे बेच नहीं सके। इसमें खाद पानी देने में चाहे हजारों रुपए लगाए हों चाहे लाखों रुपए, लेकिन किसानों का जो पैसा है वो डूब गया है। हम कर्नाटक में हैं, यहाँ की जो स्थानीय भाषा है कन्नड़ है, लेकिन हमें यहाँ पे ऐसे दो युवा मिले हैं जो थोड़ी बहुत हिंदी जानते हैं। हम उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर जो आपके सीएम हैं, भाजपा से सीएम है, आखिर इस प्याज को क्यों नहीं बिकवाए, आपकी जो समस्या है उसको हल क्यों नहीं किए। क्या नाम है आपका?
कोटरेश नायक।
आप ये बताइए, आपकी जो प्याजों की हालत है ये आप दिखाइएगा जरा। ये पूरे खेत में यही हाल है, एक जगह की हालात नहीं है, कई बल्कि कई ऐसे खेत होंगे। ये कर्नाटक में ऐसे कितने जगह प्याज को फेंक दिया गया है?
फेंक देगा वो एक
1000 ये पॉकेट में फुल खराब हो गया मेरा गांव से।
हाँ हाँ, सिर्फ एक गांव की ये हालत है, आप देख सकते हैं।
हाँ, मेरा गांव से इधर से एक हो गया हालत है। टोटल कर्नाटक से रेट डाउन हो गया, बट मेरा गांव से इधर से उधर से फुल खराब हो गया।
हाँ।
मेरा काम है ना, ये फ्लैट का एक 20-50 थाउजेंड तो खर्च हो गया, बट आता नहीं, फुल वेस्ट हो गया।
25 से 30 हजार, 25 से 30 हजार रुपए खर्च हो गया, लेकिन बिका एक रुपए का भी नहीं।
हजार, हाँ खर्च हो गया,
और जो खून जो खून लगा, पसीना लगा, वो तो अलग की बात है।
भी आता नहीं भाई। हाँ आता नहीं, ये मेरा ये नहीं आता है। हाँ उधर से मेरा काम का नहीं है।
ऐसा क्यों किया गया, ऐसा क्यों किया गया? आप इसे मार्केट में ले जा करके बेच सकते थे, आप इस प्याज को क्यों नहीं बेचे?
मार्केट में एक 50 kg packet है ना, ये 50 kg packet का 100 रुपये में आता नहीं।
मतलब 50 किलो का, अगर आप 50 किलो प्याज मार्केट में बेचते हैं तो आपको मात्र 100 रुपए मिलेगा। कर्नाटक के सीएम बोम्मई जी, आपका जो ये प्याज है आखिर क्यों नहीं बेचा गया? जो किसान है 25 से 30 हजार रुपए गरीब किसान बड़ी मुश्किल से लाता है और इसे खून पसीने से इसकी सिंचाई करता है, लेकिन किसानों के सपनों पर पानी तब फिर जाता है जब इस प्याज को मार्केट में नहीं लिया जाता है। जहां एक तरफ महंगाई इतनी चढ़ी हुई है कि आखिर किसानों का, आम जन का जीना मुश्किल हो गया है, वहीं देख सकते हैं किसानों की जो खून कमाई का है। आखिर सीएम बोम्मई जी, आखिर आपकी नजर इस पर क्यों नहीं पड़ी? लगातार बीजेपी सरकार किसानों की बात करती है, किसानों की राजनीति करती है, किसानों की वोट लेने की कोशिश करती है, लेकिन जो बोम्मई जी हैं, आप देख सकते हैं किसानों की कितनी दुर्दशा है भाजपा सरकार में। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये प्याज रो रो कर बयां कर रहे हैं। आखिर मैं किसी मार्केट में क्यों नहीं बिका, एक बड़ा और अहम सवाल है। हमेशा बीजेपी सरकार कहती है मैं किसानों के लिए काम करता हूं, लेकिन ये बताइए अगर आप किसानों के लिए काम करते हैं तो ये प्याज खून के आंसू क्यों रो रहा है? ये आपसे सवाल है। आखिर इन किसानों के 1 रुपए क्यों नहीं मिला, एक बड़ा और अहम सवाल है। अब देखिए, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, छह नहीं, जहां चले जाइए प्याज ही प्याज है। आखिर कोई किसान कहां जाए, किस मार्केट में जाए, एक बड़ा और अहम सवाल है दोस्तों। और भी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए और हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग कभी डीएम के पास, सीएम के पास, क्यों भैया <clears throat> कभी डीएम के पास, सीएम के पास कभी गए नहीं आप? किसी अधिकारी के पास गए हो कि आखिर इतना कम रेट क्यों है?
मैं कन्नड़ में बोलेगा ना, कन्नड़ से बोलेगा ना।
हम्म
ಇದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನಮಗೆ ಭಾಳ ಖರ್ಚು ಮಾಡಿದೀವಿ ಸರ್. ನಮಗೆ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಭಾಳ ज़्यादा ಖರ್ಚು हो गया ना, बट इनकम नहीं ना, पूरा उधर से हो गया।
हम्म हाँ।
एक नहीं, एक प्लाटफॉर्म नहीं है, ये पूरा टोटल वो 50 प्लाट है ना, टोटल प्लाट पूरा उधर से जाएगा ना।
हम्म हम्म
हाँ, आता नहीं, मेरा इनकम नहीं सर।
हम्म कभी कभी किसी ऑफिसर से मिले हो, सीएम जी से आपने गुहार लगाई हो, हम जो किसानों की इतनी दुर्दशा हो गई है वो कैसे सही होगा, कभी आपने कहा नहीं?
ये काम कर अच्छा नहीं सर, अभी नहीं, कोई नहीं।
हाँ। कोई नेता, विधायक, मंत्री, लीडर कभी आया है सब देखने किसानों की दुर्दशा?
यही लीडर नहीं है इधर से, यही लीडर नहीं है, ये पूरा वेस्ट हो गया ना, मेरा काम है ना पूरा हो गया बस।
हाँ। हम्म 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 बस कोई लीडर नहीं आता, सिर्फ वोट लेने के लिए आते हैं।
लीडर नहीं है। नहीं सर,
वोट लेने के लिए आते हैं, वोट फॉर कम।
वोट फॉर कम आएगा, मैं वोट डालेगा, बट मेरा प्रॉपर्टी, मेरा काम पूरा लॉस हो गया ना, मैं नहीं आता।
हाँ हाँ। हम्म हाँ। हम्म तो मतलब कि हालत बहुत बुरी है।
बस सर,
रोजगार रोजगार महंगाई को किस तरह से देखते हैं यहाँ की युवा?
देखता है ना, बट
हम्म
आता नहीं, वेस्ट है, पूरा वेस्ट हो गया।
हाँ। आप क्या सोचते हैं?
मेरा गांव में क्या ये सब भी लॉस हो गया।
हम्म हम्म
वो इधर राजकारणी नहीं आता है, तो राजकारणी नहीं, कितना लॉस हो गया वो देता नहीं।
हम्म
ऐसा मैं वोट को आया गया, मैं वोट डाल दिया, बस छोड़ देगा वो,
बस वोट के लिए लोग आते हैं फिर चले जाते हैं, कोई मतलब नहीं जनता से।
फिर जाते है, फिर मतलब नहीं आता है इधर।
हाँ।
ऐसा होता है, मैं सब लॉस हो गया।
हम्म
ऐसा फार्मर है ना, ज़्यादा आदमी लॉस हो गया, मैंने ज़्यादा आदमी लॉस हो गया, उसको क्या नुकसान, कितना नुकसान हो गया वो उसको पैसा नहीं देता, मतलब नहीं है।
हम्म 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 कोई मतलब नहीं।
ऐसा
अच्छा, जो ये नुकसान हो जा रहा है इसकी भरपाई कैसे होगी? मतलब कहाँ से पैसे आएंगे? मतलब जो पूंजी आपने लगाई वो तो डूब गए, फिर आप लोग की जिंदगी कैसे चलती है?
ऐसा भी चलता है, सब भी लोन में है ना, बैंक में लोन में, बैंक में है ना, वो जमीन है ना, जमीन को उसको पकड़ने के लिए ऐसा लेकर आने के लिए पैसा ऐसा चलता है ऐसा।
हम्म अच्छा, गिरवी रखते हैं जमीन को।
हाँ, ऐसा बोलता है भाई, ऐसा होता है भाई।
हाँ।
हाँ,
अब अगर मतलब कि ये सब खराब हो गया तो अब आपको जीवन यापन करने के लिए बैंक से लोन लेना पड़ेगा।
लोन लेना पड़ेगा भाई दूसरा।
हाँ, सरकार की तरफ से कोई सहायता नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से।
नहीं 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 भाई, गवर्नमेंट सब नहीं भाई, ऐसा नहीं।
देखिए इन लोगों का दर्द है। अगर सीएम मुंबई कर्नाटक के सीएम अगर आप सुन रहे हैं इन किसानों की बात जरूर सुनिए कि आखिर किसान लाखों रुपए लगाते हैं, लेकिन इनकी जो हालत है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो जाती है कि मतलब जिसे शब्दों में बयां करना वो बड़ी ही मुश्किल की बात होगी। आप हमेशा कहते हैं कि किसानों की बात करते हैं, किसानों की राजनीति करते हैं, लेकिन किसानों की इतनी दुर्दशा क्यों है, एक बड़ा और अहम सवाल है। आपको इस पर जरूर ध्यान देना चाहिए। प्रमोद गुप्ता, जय भारत, कर्नाटक।